हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं परविंदर सिंह आप सबका अपने चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक और इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूं। दोस्तों, आज मैंने एक ऐसे Turkish ड्रामा के डबिंग आर्टिस्ट के ऊपर वीडियो बनाई है जिसको ना सिर्फ इंडिया में बल्कि वर्ल्ड वाइड उसको लोगों ने पसंद किया। और जो मैंने पहला Turkish ड्रामा अपनी ज़िंदगी में देखा था वो यही था, जिसका नाम है Feriha. इसका Turkish नेम है एदिनी FERIHA KOYEDUM. तो ये शो पहली बार मैंने ज़िंदगी चैनल पर देखा था और मुझे बहुत पसंद आया था और मैंने अपने परिवार के साथ बैठकर ये सारा शो देखा था। उसके बाद इसका सीज़न 2 भी आया था, लेकिन वो इतना खास नहीं चल पाया। इसी शो के कामयाबी के बाद बहुत सारे और भी Turkish शोज़ हिंदी में डब हुए जिसको लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया। और अब तो ये आम ही है कि बहुत सारे Turkish शोज़ अब हिंदी में डब होते हैं। तो चलो, हम फ़िलहाल उस और नहीं जाएंगे, हम बात करते हैं Feriha शो के डबिंग आर्टिस्ट की। अब सबसे पहले बात करते हैं Feriha की माँ यानी कि ज़हरा यिलमाज़ की। तो उनको आवाज़ दी थी दिशी दुग्गल जी ने। उसके बाद Feriha यिलमाज़ साराफुलो को आवाज़ दी थी नताशा चुंगात जी ने। एमिर साराफुलो को आवाज़ दी थी राजेश शुक्ला जी ने। उसके बाद सैनिम इल्हानी को आवाज़ दी थी मालविका शिवपुरी जी ने। उसके बाद हांडे गैजिन को आवाज़ दी थी नीलुफर मिड्डे खान जी ने। उसके बाद एमिर साराफोलो के दोस्त कोराय को आवाज़ दी थी सौम्या दान जी ने। Feriha के भाई मेहमत यिलमाज को आवाज़ दी थी फिरोज़ खान जी ने। जानसू जो कि Feriha की दोस्त होती है उसको आवाज़ दी थी सोनल कौशल जी ने। हलील के कैरेक्टर को आवाज़ दी थी प्रफुल्ल साहू जी ने। उनाल साराफुलो को आवाज़ दी थी पवन कालड़ा जी ने। इसके बाद सेहर यिलमाज को आवाज़ दी थी स्वप्निल कुमारी जी ने। और इसके बाद बहुत ही कूल रहने वाले लेवांट स्काईमैन को आवाज़ दी थी राजा सेबक जी ने। लारा के कैरेक्टर को तानिया सिन्हा जी ने आवाज़ दी थी। इसके बाद गुने के कैरेक्टर को आवाज़ दी थी शाह गुप्ता बेग जी ने। इसके बाद येसिम साराफुलो को आवाज़ दी थी अरान्या कौर जी ने। उसके बाद रुइया के कैरेक्टर को आवाज़ दी थी खुशबू अत्रे जी ने। गुलसम के कैरेक्टर को आवाज़ दी थी आरुषि तलवार जी ने। इसके बाद आइसे के कैरेक्टर को आवाज़ दी थी शाह गुप्ता बेग जी ने। इसके बाद हालदन इल्हानी के कैरेक्टर को आवाज़ दी थी मयूर व्यास जी ने। आईकेर के कैरेक्टर को आवाज़ दी थी कुर्तार्थ त्रिवेदी जी ने। इसके बाद याबूज़ संजक्तर को आवाज़ दी थी मुकेश पांडे जी ने। इसके बाद हाटीस या फिर आइसे के कैरेक्टर को आवाज़ दी थी प्रतिभा शर्मा जी ने। और आखिर में एजरा के कैरेक्टर को आवाज़ दी थी आमरीन अखून जी ने।
तो दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, क्योंकि इन्फॉर्मेशन निकालने में, पता करने में काफ़ी मेहनत लगती है। तो इसलिए अगर आप चाहते हैं कि आपके लिए मैं इसी तरह की और भी बहुत सारी वीडियो बनाऊं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि मैं आपके लिए और भी ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस आगे भी बनाता रहूं। तो इससे मुझे मोटिवेशन मिलती है जब आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और कमेंट्स में वीडियो के बारे में बताते हैं कि आपको वीडियोस कैसी लगती हैं और आगे चलकर आप कौन-कौन सी वीडियोस देखना चाहते हैं। इससे मेरा हौसला बढ़ता है कि जो मैं काम कर रहा हूँ वो राइट ट्रैक पे है, लोगों को पसंद आ रहा है। तो इसी तरह से आप मुझको सपोर्ट करते रहिए और मैं आपके लिए ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियोस बनाकर लाता रहूँगा। तो मैं आपसे अगली बार मिलूँगा, तब तक के लिए नमस्कार।